नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका अजब गजब ग्यान चैनल में आज हम आपके लिए लेके आए हैं नेम्बू से मुटापा कैसे कम करें बात करते हैं नेम्बू से मुटापा कम करने की तो अगर आप भी वजन कम करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही सही साबित होगा तो जानते हैं कैसे सिर्फ एक छोटे से नेबू से वजन कम करें आपको कुछ आर्टिफिशल मैडिसन्स नहीं लेनी है नेबू से वजन कम करने का तरीका बिलकुल हरबल है वेट बढ़ने का साइंस बहुत ही सीधा साधा है यदि आप खाने पीने के रूप में जितनी भी कैलरीज ले रही है उतनी बन नहीं करेंगे तो आपका वेट बढ़ना तय है दरसल बची हुई कैलरीज ही हमारे शरीर में फैट के रूप में खटा हो जाती है और हमारा वजन बढ़ जाता है वजन कम करने की प्रक्रिया शुरू करने से पहले आपको यह जानना जरूरी है कि आपका present weight सही है या नहीं यहां से आप अपना body mass index जान पाएंगे हम आपको दिखा रहे हैं कि BMI एक simple सा tool है एक बहुत ही simple सा tool है जिससे आपके वजन और लंबाई के हिसाब से body में कितना fat है यह बताता है तो BMI हम आपको यहां पर दिखा रहे हैं जिसका BMI 18.5 से कम है तो उसको हम कहते है underweight यानि कि उसका weight अपने height के हिसाब से कम है और जिसका BMI 18.5 से 25 के बीच में रहता है वो normal weight है यानि कि उसके body में fat जमा नहीं है और third आता है जिसका BMI 25 से 29.9 तक रहता है वो है overweighted person यानि कि उनका weight थोड़ा बहुत जादा हो गया है और last one आता है जिनका BMI 30 से जादा होता है इनको हम कहते है obese यानि कि बहुत जादा ये लोग होते हैं मोटापे से grass तो अगर बात करें नीबू में मौजूद पूशक तत्तों यानि इसमें कौन-कौन से minerals होते हैं तो इनमें कई सारे minerals होते हैं जैसे potassium, calcium, fiber, phosphorus, magnesium, vitamin C, iron, vitamin A, protein और carbohydrates मोटापा कम करने के लिए नीबू प्तमाल किया जा सकता है पहला तरीका जो हम आपको बतनाने जा रहे हैं वो है lemon tea यानि नीबू की चाय तो lemon tea बनाने के लिए आपको टाइम चाहिए 8 से 10 मिनट में आपकी lemon tea तयार हो जाती है इसके लिए सबसे पहले आपको जो ingredient चाहिए वो है एक कप ठंडा पानी, एक पैन पानी गरम करने के लिए एक आधा नीबू, एक चम्मत शहदिया चीनी, एक चुट्की भर black salt यानि काला नमक और चाय की पत्ती सबसे पहले पैन में एक कप पानी उबाल लें, इसमें जरूरत के हिसाब से आधा चम्मत चाय की पत्ती डाल दें, इसमें आप स्वाधा नुसार शक्कर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम आपको बचाना चाहेंगे, अगर आप weight loss करना चाहते हैं, तो इसमें शक्कर की बजाए बचाय की पत्ती डालने के बाद ज्यादा देर तक पानी ना उबालें, नहीं तो ये पानी कड़वा हो सकता है, जब पानी में चाय की पत्ती कर रंग आएगा, तो तब गैस बन कर दें, अब चाय को छान कर एक कप में निकाल लें, अब इसमें आधा निंबु और एक चु कीजिए या फिर सुबह जल्दी उठकर लामन्टी पी सकते हैं जिससे आपका वेट लॉस होगा और अच्छे रिजल्ट के लिए आपको ये नियमित करना होगा तभी आपका वेट लॉस आप कर सकते हैं तो दोस्तों आगे भी आपके लिए कई सारी इंट्रेस्टिंग वीड के लिए अजब गजब क्यान चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपने नियूस कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें धन्यवाद